आज का वर्दान आवास से परे श्रेष्ठ स्थिती में स्थित रहे शांती की शक्ती का अनुभव करने वाले मास्टर बीजरूप भावर आये इस वर्दान का स्वरूप बने आउं शांते मैं आत्मा निर्वान धाम से शांती धाम से परे ते परे परमधाम से इस पंच तत्वों की दुनिया में आवास की दुनिया में पांच हजार वर्ष पूर्वाई थे और धीरे धीरे इस रिष्टी चक्र के हर एक युग के बीतने के साथ इस दुनिया की आवाजें बढ़ती चली गई और मैं अपने शांत सुक स्वरूप को भोल इस शांती को ही इस दिहे को ही इन आवाजों को ही स्विकार कर बैठे है सूस करे ये जूट की दुनिया शोरो गुल्द से परिपोर्ण दुनिया इसे मेरी दुनिया नहीं मैं शांती धाम के मुल निवासी शांत स्वरूप आत्मा हो मैं सूस करे अपनी वास्तविकता को इस सत्य अस्तित्व को और आवाजों की इस दुनिया से जूटी माया जूटी काया से मन बुद्धी की सबरस्यां समेठते जाएं दलकोल डिटाच सबव्यक्त आकर्शनों विकर्शनों से पोड़ नरेते डिटाच हो जाएं ये कुछ भी मेरा नहीं है मेरा तो बस एक बाबा है बाकी सब छूट है सब माया है एकदम न्यारे न कोई प्रभाव न कोई लगाव न कहीं छुकाव ना ही अब कोई आभाव है मैं सर्वप्राप्तियों के स्त्रोत एक बाबा की संतान शक्ति रोप शान्त स्वरोप आत्मा हो बिंदो एकदम ब्रोकुटी के मध्य चमकती हुई जोती बीच के समान मिरभीतर सब ग्यान सर्वखजाने समाए है एसूस करें इस बीच रोप मास्टर सर्वश शक्तिमान स्थिती को न सकेंड में अपने मूल स्वरोप में स्थित होकार फिर पुना इस दिहे में इन कर्मेंद्रियों से जब कर्म कराती हो तो मेरे आंदर एक गुण शक्तियां अंदर की संपोर्ण संपन्न स्थिती मेरे प्रत्तिक कर्म को भी एक्यूरेट और शक्ति शाली बना देती है मैसूस करें प्रत्तिक कर्म में आंदर एक शक्तियों के प्रभाव को मेरे अंदर की शान्ति मुझे दिहें में रहते न्यारा और प्यारा रहने का एहसास दिलाती है कर्म करते कर्म के प्रभाव से संबंध में आते संबंधों के प्रभाव से मुक्त रखती है मिसाक्षी होकर अंदर की डिटैच स्थिती से न्यारी और प्यारी होकर कर्माती त्स्थिती से इस स्रिष्टी रंगमंच पर अपना हीरो पाट बजाती हो फील करें ब्रह्मा बाबा के समान इस संपूर्ण स्थिती को जो मुझे हर कार्य में सफलता का अनभव करा रही है अम् शाथे अम् शाथे झाल झाल